Hello students, welcome to my youtube channel Shz classes. Today we will discuss the topic of substitution reaction in carbon compounds. जो आपकी class10 की यूनिट है carbonanditscompounds, उसका ये नेक्स्ट टॉपिक हम देखेंगे आज। ठीक है, देखो सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स लेते हैं हम। सैचुरेटेड मतलब जिसमें कोई भी डबल बॉन्ड नहीं होगा, जैसे मैंने लिख दिया सी एच फोर। सिंपली क्या होंगे इसमें सिंगल बॉन्ड होंगे। सिंपली जब हम इसमें क्या करते हैं रिएक्शन करवाते हैं तो ये क्या होती है, अनरिएक्टिव होती है, मतलब कि ये किसी के साथ भी रिएक्ट नहीं करेगी। ठीक है, मोस्टली रिएजेंट के साथ ये क्या होती है, इनर्ट होती है। इनर्ट का मतलब क्या है कि ये रिएक्शन अपनी नहीं देगी। लेकिन जब भी हम सनलाइट ले लें, ठीक है, या क्लोरीन को इसमें ऐड कर दें, तो उस केस में क्या होगा, सनलाइट की प्रेजेंस में जो अपनी रिएक्शन होगी ये क्या हो जाती है, फास्ट हो जाती है। इतनी बात तो थी ये क्या कि फर्स्ट पॉइंट अपना क्या है कि saturated hydrocarbons are fairly unreactive and are inert in presence of most reagent. कि जो भी अपनी सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन होती हैं वो अनरिएक्टिव होती हैं, मोस्ट ऑफ रिएजेंट की प्रेजेंस में इनर्ट होती हैं। In presence of sunlight chlorine is added to hydrocarbon is very fast reaction. कि जब सनलाइट की प्रेजेंस लेते हैं तो उस केस में क्या होता है कि हाइड्रोकार्बन में क्लोरीन का एडिशन होता है, वो क्या होता है, फास्ट होता है। तो उस टाइम पे हम क्या बोलेंगे, अब आते हैं अपने नेम पे, सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। सब्स्टिट्यूशन का मतलब क्या है कि सब्स्टिट्यूशन होना है इसमें। तो इसमें सिंपली हम क्या देखेंगे कि मान लिया हमने सी एच फोर लिया है, ठीक है, साथ में हमने इसमें लिया है सी एल टू। जब हमने सनलाइट ली है तो उस केस में क्या होगा कि यहाँ से एक एच सी एल तो अलग निकल जाएगा और यहाँ से हमें क्या मिलेगा, C H three C L plus में एच सी एल। तो यहाँ से हम क्या कर सकते हैं कि यहाँ पे क्या होगा, सब्स्टिट्यूशन होगा किसका, एक लीगेंड का, एक एटम का दूसरे एटम से, और जो नया कंपाउंड हमें वो मिल जाएगा। तो यहाँ से हम क्या बोल सकते हैं, when one type of atom, कि जब कोई भी एक टाइप का एटम है और ग्रुप ऑफ एटम्स या ग्रुप मतलब एक का भी हो सकता है दो का भी हो सकता है, are replaced by another atom, वो रिप्लेस करे जाएँ किसी भी अनदर एटम से, then it is called substitution reaction. तब हम उसको क्या बोलेंगे, सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन बोलेंगे। जैसे हमने सिंपली हाइड्रोकार्बन ली है, इसमें हमने क्लोरीन का ऐड किया तो एक एच सी एल तो आप अपने नीचे चले गए और यहाँ पे हमें क्या मिल गया, कंपाउंड मिल गया। तो सिंपली सब्स्टिट्यूशन का मतलब ही क्या है कि एक लिगेंड का दूसरे लिगेंड के साथ सब्स्टिट्यूशन होना, चेंज होना, ये हम क्या बोलेंगे, सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन बोलेंगे। लेकिन बात क्या है कि जो भी अपनी सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स होती है वो अनरिएक्टिव होती हैं, वो ज़्यादा रिएक्ट नहीं करती मोस्ट ऑफ रिएजेंट के साथ, लेकिन सनलाइट की प्रेजेंस में वो क्या करती हैं, क्लोरीन उसमें इजीली एडिशन हो जाता है। तो यहाँ पे अपनी जो सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन है वो खत्म होती है। कल मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thanks for watching.